Hello and welcome to Study with Sudhir. आज हम पढ़ेंगे महाराष्ट्र 11th क्लास का सिलेबस का chapter history of English drama, यानी कि English Drama का इतिहास। So I want you to do two things before we start this particular video. एक तो नोटबुक रख लो, ओके, और काफी सारे वर्ड्स, बिकॉज ये एक तरह से हिस्ट्री का लेसन है, ये इंग्लिश लिटरेचर का लेसन नहीं है, ओके। तो इसमें आपको काफी सारी चीजें याद रखनी पड़ेंगी, तो you keep noting down as I explain to you, okay. So काफी सारे फैक्चुअल डिटेल्स पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, बिकॉज इसी में से आपको प्रश्न भी आएंगे। इसमें कुछ ज्यादा एनालिसिस करने को नहीं है, लेकिन मैं समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको आसान भाषा में समझ में आ जाए। ओके बच्चों, तो नोटबुक रख लो, पेन रख लो और साथ में साथ लिखते रहो। जो भी मैं समझाता रहूं उसको अपनी भाषा में, इंग्लिश में दो तीन वर्ड्स में लिखते रहो, ताकि आपको बाद में this will serve as a purpose us, this will serve the purpose of being short notes. Okay, so when we speak about English drama, now let's read the first paragraph, and this is probably the most interesting paragraph in this entire chapter. Okay, how dramatic are you? अभी आप कुछ आ, चिड़चिड़ा बिहेव कर रहे हैं या घर में थोड़ा कोलाहल मचा रहे हैं, तो आपकी मम्मी क्या कहते हैं, अरे इतना ड्रामा क्यों कर रहा है? कहते हैं नहीं, इतना नाटक क्यों कर रहा है? Do they mean to say that कि तुम स्टेज पे खड़े होकर नाटक कर रहे हो? नहीं, इसका मतलब है कुछ बड़ा चढ़ा के you are trying to present something कि कुछ ज्यादा ही है, जबकि एक्चुअली उतना बड़ा नहीं है, एक तरह से सीन क्रिएट कर रहे हो, है ना। So how dramatic are you is your response when a friend exaggerates. Exaggerates का मतलब बड़ा चढ़ा के, इस वर्ड को अंडरलाइन कर लो एंड एग्जैजरेट का मतलब भी लिख लो, means that someone, someone is actually presenting it in a slightly higher manner than what it actually is. Like, uh, you, एक ऑर्डिनरी कुछ पेन है लेकिन बड़ा चढ़ा के बोलो अरे ये इतना बढ़िया पेन है, you know ये ऐसा लिखता है, you know जैसे, और इससे लिखो तो सौ में से सौ मार्क मिलते हैं। तो तुम बड़ा चढ़ा के किसी चीज को पेश कर रहे हो, मार्केटिंग कर रहे हो, उसकी एडवर्टाइजिंग कर रहे हो, right. So how dramatic are you is your response when a friend exaggerates और ओवर रिएक्ट्स, या किसी बात को एक तरह से छोटी सी बात हो गई हो लेकिन उसका आपका रिएक्शन इतना बड़ा हो जो कि वो चीज उसको डिजर्व नहीं करता है, तब भी बोलते हैं अरे इतना ड्रामा क्यों कर रहा है यार, आराम से रहे, right. So it means you are correctly using the word drama. Drama, और इससे अगली लाइन को आप अंडरलाइन कर लीजिए, ये डेफिनेशन के टाइप का है। It is a performance drama. अगर मुझे मालूम नहीं आपने आप में से कितने लोगों ने ड्रामा देखा है। नुक्कड़ थिएटर होता है जो कि स्ट्रीट्स में परफॉर्म किया जाता है, या दूसरा होता है जो स्टेज पर परफॉर्म किया जाता है। मेरे अच्छे दोस्त Satyajit national school of drama में पढ़े थे, तो उनकी वजह से मेरी ड्रामा में काफी रुचि बढ़ी और मैं दिल्ली में काफी सारे नाटक देखता था वहां पर। ओके, So drama is a performance which is essentially loud, exaggerated and larger than life. ये तीन कीवर्ड्स हैं, इनको अंडरलाइन कर लीजिए। एसेंशियली लाउड, यानी कि लाउड का मतलब ये सिर्फ ये नहीं कि जोर की बात करना, लेकिन हाव भाव जैसे आपके स्टेज पे हो थोड़े से एग्जैजरेटेड फॉर्म में हो। क्यों नॉर्मल लाइफ में हम इस तरह से बात नहीं करते हैं, राइट? लेकिन खुशी का, अम, एक्सप्रेशन हो या दुख का एक्सप्रेशन हो या गुस्से का, क्रोध का एक्सप्रेशन हो, वो सभी थोड़े से एग्जैजरेटेड, थोड़े बढ़ा चढ़ा के रहेंगे। एग्जैजरेटेड का भी मतलब वही है जैसे मैंने आपको समझाया, एंड लार्जर देन लाइफ, यानी कि it will not be a normal human being, but someone who is like, you know, they present him as though he is someone bigger than the normal life people like you and I are, right? So also it's an audio visual medium. मतलब क्या, आप बात भी सुन पा रहे हैं और देख भी पा रहे हैं। So it's an audio visual medium. The audience is sitting around, right? Normal Indian theatres वगैरह में कहीं पे भी न, सामने बैठे होते हैं, लेकिन पुराने जमाने में क्या होता था, तीनों तरफ स्टेज के तीनों तरफ पीछे कर्टन होता था जहाँ से एक्टर्स अंदर आ जा सकते थे, राइट? और तीनों तरफ ऑडियंस बैठ सकती थी, तो आपको इस तरफ वाले भी देख सकते थे, इस तरफ वाले भी देख सकते थे, सामने वाले तो ऑब्वियसली देख पाएँगे, right? In the last row should be able to hear or see an actor on stage. This would be, for example, a stage whisper is far louder than a whisper in real life. अभी होता क्या है, स्टेज पे दो कैरेक्टर्स हैं, एक बंदा दूसरे को कान, कान में कुछ फुसफुसा रहा है, ओके, तुझको मालूम है ये कैसे हुआ, लेकिन हम इस तरह से बात करते हैं, लेकिन चूँकि माइक्स वगैरह होते हैं तो ऑडियंस में जो सबसे पीछे रो में भी बैठा होता है उसको भी ये बात सुनाई पड़ेगी। नॉर्मल लाइफ में ऐसा होता है? ऑब्वियसली नहीं होता है। इसी को बोलते हैं एग्जैजरेशन, राइट? तो इससे होता क्या है कि जो मन की बात हो या किसी को विस्पर किया हो वो भी ऑडियंस में सबको सुनाई पड़ेगा, ताकि they know exactly what is happening on stage. और this would be an example of this phrase is very important, और इसीलिए इसको डार्क में लिखा गया है, विलिंग सस्पेंशन ऑफ डिसबिलीफ। ये लिखा गया था सैमुअल कोलरिज द्वारा। Okay, it can be defined as a willingness to accept the unreal. Disbelief, belief का मतलब क्या है, इसको डाइसेक्ट करते हैं। बिलीफ का मतलब है जो जिस पर आप विश्वास कर सके, राइट? डिसबिलीफ का मतलब उल्टा, जिस पर आप विश्वास नहीं कर सके। तो आपको मालूम है कि ये जो स्टेज पे हो रहा है ये सही नहीं है, ये सच नहीं है, लेकिन आप उस समय चूंकि पूरे एंटरटेनमेंट के बैकग्राउंड में, के फ्रेमवर्क में ये, हालांकि आपको मालूम है ये सच नहीं है, लेकिन उस झूठ को भी एक्सेप्ट करने में एक मजा आ रहा है। So you are willing to suspend your disbelief. समझ में आया? You as the spectator, as the audience, you are willing to suspend, यानी कि हम मानते हैं कि ये सही नहीं है, लेकिन हम उस जानकारी को सस्पेंड करने में, सस्पेंड मतलब उसको परे रखने में के लिए तैयार हैं और हम उस झूठ को एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि जैसे नाइनटीन नाइंटीज़ में फिल्में आती थी गोविंदा की, उसके एक फिल्म है ना आंखें, अ, चंकी पांडे और गोविंदा की, मुझे मालूम नहीं आपने देखी है नहीं, उसमें एक बंदर गाड़ी चला रहा है। क्या एक बंदर गाड़ी चला सकता है? ऑब्वियसली नहीं, राइट? आपको मालूम है ये सच नहीं हो सकता, लेकिन चूंकि वो एक तरह के एक एंटरटेनमेंट के दायरे में बंधा हुआ है, आप उस बात को विश्वास कर लेते हैं, आप उसको क्वेश्चन नहीं करते हैं। This is also an example of willing suspension of disbelief, right? So it may also mean sacrifice of realism and logic. Logic नहीं है, for the sake of enjoyment, जैसे मैंने अभी बताया। The term was, uh, coined by poet called Samuel Coleridge. ये आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि willing suspension of disbelief किसने कहा था। The term often applies to fictional works of the action, comedy, fantasy, horror genre. भूत प्रेत आपको मालूम है नहीं हो सकते, लेकिन आप उस, चूंकि वो जो स्टेज पे चल रहा है मजा आ रहा है, तो आप उसको देखने के लिए और उसको उस पर विश्वास करने के लिए भी तैयार हैं। ओके, अभी मैं उम्मीद करता हूं पूरी तरह से समझ में आ गया आपको। Drama is a medium of expression whereby performers express themselves artistically. Simple. The performance is based on a script. Script होती है, सबकी लाइनें होती हैं, तू ये बोलेगा, मैं ये बोलूंगा, फिर उसके बाद तुम ये फिर से बोलोगे, राइट? और poetry is language expressed in rhythm and meter. Drama is a specific mode of fiction represented in performance. Poetry और ड्रामा में अलग होता है, हालांकि ड्रामा भी पोएट्री के ऊपर बेस्ड हो सकता है, लाइनें कविताएं बोल सकते हैं स्टेज के ऊपर, ये तो डायलॉग के ऊपर निर्भर करता है ना। ए प्ले, ऑपेरा, माइम, माइम मतलब एक तरह से माइम एक्ट होता है जाकि जहां पर एक तरह से कॉपी करते हैं, और ये माइम के भी अलग-अलग टाइप ऑफ माइम्स रहते हैं। And ballet, ballet is like a dance form of drama, dance drama जो हेमा मालिनी वगैरह करती हैं, performed in a theatre, radio और टेलीविजन। तो मैं उम्मीद करता हूं ये बॉक्स आपको पूरी तरह से समझ में आ गया है। ओके, नहीं आया तो कमेंट्स में लिखो। अब इसके बाद ये ड्रामा के दो डेफिनेशंस हैं, इसको आप याद रख लीजिए। What is drama? Drama is a composition in verse, यानी कि जिस तरह से, अ, you know बात करने का जो लाइंस रहती हैं, और प्रोस।
To be acted on stage in which a story is related by means of dialogue. तो स्टोरी को डायलॉग से, मैंने ये कहा, उस एक्टर ने ये कहा, and is represented with accompanying gesture, हाव भाव, एक्टिंग कर रहे हैं, कॉस्ट्यूम, अगर मैं राजा का रोल प्ले कर रहा हूं तो मैं राजा के कॉस्ट्यूम्स पहनूंगा, एंड सीनरी, पीछे प्रॉपर्टीज रहेंगी, तो अगर जंगल का सीन है या महल का सीन है तो महल के प्रॉपर्टीज रहेंगे, एक सिंहासन होगा, दो तीन मंत्री होंगे, अ, सिपाही होंगे, all that kind of jazz. Okay, ये तो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के डेफिनेशन है और इस डेफिनेशन को आपको याद करना पड़ेगा। दूसरा एक और डेफिनेशन है, ये एम एच अब्राहम्स के, अ, ग्लॉसरी से है, जहां, जहां की लिखा गया है drama is a composition designed for performance in the theatre in which actors take the roles of the characters, perform the indicated action and utter the written dialogue. Utter मतलब बोलते हैं, जो डायलॉग लिखे गए हैं, ये डायलॉग तुम्हारा है, ये पूरा पेज का डायलॉग है, पढ़ो। I mean कई सारे ड्रामा है, लाइक नसीरुद्दीन शाह के ड्रामा मैंने देखे हैं, मनोज वाजपेयी के ड्रामा देखे हैं, आशुतोष राणा के ड्रामा काफी सारे देखे हैं। तो you know drama is great fun because unlike a movie जो कि एक पर्दे पर होता है, here you can see the actor on stage. कभी-कभी एक्टर अपनी लाइनें भूल जाते हैं, राइट, लेकिन फिर भी you can see how they are managing on stage. So it's like real action. तो थिएटर देखने में बहुत मजा आता है, नुक्कड़ नाटक देखने में तो और भी मजा आता है, because वो तो आपके, वो तो स्टेज पे भी नहीं है, वो तो सेम रोड पे आपके साथ खड़े हैं, राइट, और वो एक तरह से क्राउड को भी एक, अ, इन्वॉल्व करते हैं स्ट्रीट थिएटर में। यहां तक समझ में आ गया? आगे चलते हैं। What are the elements of drama? Plot, plot मतलब कि पूरा कहानी क्या है, कैरेक्टराइजेशन, जितने भी कैरेक्टर्स होते हैं, डायलॉग, सेटिंग, किस तरह का सेटिंग है, कहां पर सेटिंग है, शहर में है, गांव में है, जंगल में है, स्टेज डायरेक्शंस कि you know कि डायरेक्टर का काम कि कौन कब एंट्री मारेगा, कब कहां जाएगा, कब प्ले में क्या होगा, कॉन्फ्लिक्ट कि अगर कोई झगड़ा हो रहा हो या किसी तरह का दो कैरेक्टर्स के बीच में वाद विवाद चल रहा हो। Conflict does not necessarily mean physical fight. And the theme of the play, comedy है, ट्रेजेडी है, हॉरर है, उस तरह से। The four closely related areas of focus are focus of the scene, audience, character, actor. Self-explanatory. Uh, ये सब तो आगे बढ़े। कितने टाइप ऑफ ड्रामास वगैरह रहते हैं? रोमांटिक ड्रामा ऑब्वियस है, tragedy comedy, tragic comedy. Tragic comedy जहां पर कॉमेडी भी हो लेकिन उस तरह उसमें थोड़े ट्रेजिक एलिमेंट्स भी हो, उस तरह से भी बनते हैं। तो कॉमेडी में रोमांटिक कॉमेडी रहती है, सेंटिमेंटल जहां पर काफी सारे इमोशंस हो, classical comedy in which you have a lot of you know gods and those kind of mythological kind of figures. Comedy of humor, it's obvious. Comedy of manners is where you use satire.
सटायर, व्यंग जिसको बोलते हैं, उसका इस्तेमाल किया जाता है। ओके, यहां तक समझ में आ गया। अभी अगला पेज ये इस तरह का है, तो मैं इसमें से दो पोर्शंस मैं आपको स्पेसिफिकली बता देता हूं, आप अपनी किताब जो आपके साथ, साथ पास में होगी उसमें से पढ़ लीजिए। I mean you don't have to see it on the screen. Plot तो it's pretty much obvious plan है, इन सब पॉइंट्स को आप याद रख लीजिए। ओके, अगर प्लॉट में what is meant by plot पूछे तो ये तीन पॉइंट्स आपको लिख के आंसर में लिखने पड़ेंगे। ओके, बिगिनिंग है, मिडिल है, एंड है। इट्स वेरी ऑब्वियस, इसमें कोई, I mean there is nothing for me to explain in this except for this monologue. Monologue का मतलब क्या है, जहां पर मैं लाइक फॉर इंस्टेंस एक नाटक है, राजा को, राजा जंगल में गया और बाकी अपनी सेना से उस बिछड़ गया। ओके, वो जंगल में अकेला है और वो ढूंढ रहा है। अगर वो इधर उधर देखता रहेगा तो उसके मन में क्या चल रहा है ये क्या आ, किसी को समझ में आएगा? नहीं आएगा, राइट? तो अगर वो अपने थॉट प्रोसेस, अपनी बातों को लाउडली बोले, उसको सोलिलोक्यू बोलते हैं। जो अगला एक और वर्ड है ना, S O L I L O Q U Y, when a character's thought process is expressed aloud, ताकि ऑडियंस को पता चले कि इस कैरेक्टर के मन में असली में क्या चल रहा है। ये तो हो गई उसकी मन की बात, उसको सोलिलोक्यू बोलते हैं। मोनोलॉग तब बोलते हैं जब एक कैरेक्टर अप, आ, अपने से बात करता है। कई बारी हम आप अपने से बात करते हैं, राइट? सो जब अपने से बात करते हैं उसको मोनोलॉग बोलते हैं। डायलॉग, ड D I A, dialogue is when it involves at least two people, you know, मेरा डायलॉग और तुम्हारा dialogue. Monologue, mono is like one, is when only one character is speaking. और डायलॉग से होता क्या है, कैरेक्टर के बारे में, प्लॉट के बारे में हमको जानकारी मिलती है। बाकी everything is pretty self explanatory. आगे चलें, अब हम चलते हैं शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ ड्रामा की ओर। Okay, the introduction to English theatre. Okay, अभी थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा अभी तक का। I hope you have understood. Now drama has its origins in folk theatre. ये फोक थिएटर भला क्या होता है? फोक थिएटर होता है लोक रंगमंच। अगर मैं हिंदी भाषा में समझाऊं, मराठी में भी आपको सेम भाषा, सेम वर्ड्स ही यूज किए जाते हैं। और मराठी थिएटर तो बहुत ही ज्यादा वाइब्रेंट थिएटर है। इतने अच्छे अच्छे नाटककार मराठी थिएटर से आए हैं। फिर उसके बाद मराठी फिल्म्स में भी उनका काफी सारा रोल रहा है। So in that sense it's a very vibrant theatre culture that Maharashtra has. Okay, so Lok Rangmanch, folk theatre is an integral part of Marathi theatre in particular. The same was the case in English drama. So we therefore cannot consider drama merely as a part of literature. सिर्फ लिटरेचर साहित्य का पार्ट नहीं है, ये एक तरह से फोक थिएटर का भी पार्ट है ड्रामा। ओके, Words are the medium of literature as an art, but drama is a multiple art using words, scenic effects, यानी कि पीछे का बैकग्राउंड, म्यूजिक, संगीत, जेस्चर्स ऑफ द एक्टर, जिस तरह से हाव भाव एक्टर्स करते हैं स्टेज के ऊपर, and the organising talent of a producer, because producer की जरूरत पड़ेगी कि वो एक अलग-अलग तरह के एक्टर्स को साथ में लेके आए, म्यूजिशियन को साथ में लेके आए, साउंड इफेक्ट वाले को साथ में लेके आए, डायरेक्टर को साथ में लेके आए, तभी एक तरह से पूरा प्रोडक्शन बन पाएगा। ओके, और उसके, उसके बाद मार्केटिंग करके एक जगह पर स्टेज कर पाए। Now the beginnings of drama in England are obscure. Obscure मतलब थोड़ा सा वेग, you know, थोड़ा सा वेग है, पूरी तरह से जानकारी नहीं है कि यही हुआ था या नहीं, मालूम नहीं कब हुआ था, एग्जैक्ट डेट और टाइम का मालूम नहीं है। ओके, अपॉइंटमेंट नहीं है। There is evidence to believe that the Romans were in England. जब इटली, रोमन्स, ओके, इटली के रोम के रोमन्स इंग्लैंड में थे कई साल पहले, okay, they established vast amphitheatres. Amphitheatres क्या होते हैं? स्टेज होता है और उसके साथ एक तरह से यू शेप, यू शेप भी नहीं, एक बड़ा सा यू शेप की तरह इस तरह से बीच में स्टेज होगा और ऐसे, ओके, एम्फीथिएटर्स का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। ओके, आपके, आप जब इंजीनियरिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज वगैरह जाएँगे तो बड़े-बड़े कैंपसेस में काफी सारे एम्फीथिएटर्स होते हैं, तो यहाँ पर कोई बात कर सके या परफॉर्म कर सके तो चारों तरफ बैठ के लोग देख सके, चारों तरफ नहीं, around 180 degrees, right. So they created amphitheatres for the production of plays. लेकिन जब रोमन्स इंग्लैंड छोड़ के चले गए, वो थिएटर भी उनके साथ चला गया। Okay, then there were what are called the minstrels. Now minstrels, uh, exactly, uh, they are, minstrels का मतलब है, मैं आपको एग्जैक्ट मीनिंग बता देता हूँ उसका। Minstrels are traveling musicians and singers who were pretty active between the 11th and the 15th centuries. Okay, so minstrels traveling musicians, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह ट्रैवल करते थे और संगीत के द्वारा, संगीत के माध्यम से they used to tell stories, okay, and also perform. Okay, people enjoyed their performances. Gradually by the 10th century, the ritual of the plays had themselves very something very dramatic in it and got extended into the rudiments. Rudiments is the most simple form, is the most simple form of a particular event, which can also, you know, बिल्कुल clear नहीं होगा लेकिन रहेगा, you know, it's not something which is very clear, there's not great clarity. Okay, कि ये प्ले, प्ले, प्ले का मतलब आज की तारीख में हम कैसे जानते हैं, प्लॉट होगा, एक्टर्स होगा, डायरेक्टर्स होगा, म्यूजिक होगा, लाइटिंग होगी, ऑडियंस होगा, है ना। उस समय पर उस तरह से नहीं था, लेकिन this was like the initial stages, right.
जैसे मैन का hunter is the rudiment of the Homo sapiens, right? Between the 13th and the 14th century, drama started having themes which are separated from religion. Okay, uh, पहले रिलीजियस प्लेस काफी होते थे। The words themselves were spoken in English, a longer dramatic script came into use and they were called miracle plays. Okay, कि किसी भी तरह का एक, uh, miracle which cannot be explained, उसको लेकर नाटक बनने लगे। और कई सारे इस तरह के रिलीजियस प्लेस को मोरालिटी प्लेस भी कहा गया, in which the characters were abstract vices and virtues. इसका मतलब क्या है? वाइसेस इज नेगेटिव यानी कि बुराइयाँ, वर्च्यूज इज अच्छाइयाँ। तो इसको एलेगरीज बोलते थे। एलेगरीज का डेफिनेशन आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको ये पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो उसमें होता ये था कि एक नाटक करेंगे जिसमें सच, truth will be a character, झूठ यानी कि lie will be another character, courage बहादुरी will be another character, साहस will be another character. तो उस तरह के वाइसेस एंड वर्च्यूज, अच्छाइयाँ और बुराइयों को लेकर उनके कैरेक्टर्स बनाते थे और उसके द्वारा लोगों को एक सीख मिलती थी। ओके, कि बुराई का अंत, बुराई का अंत हो जाता है, बुराई अच्छाई की विजय होती है बुराई के ऊपर। तो एक तरह से धार्मिक प्लेस होते थे और एक तरह से मॉरल साइंस जैसे मैसेजेस को स्प्रेड करते थे। समझ में आ गया? इसके बाद आया एलिजाबेथन एंड रेस्टोरेशन थिएटर, जो कि that's the time when the theatre really took off. और ये टेक ऑफ हुआ एक शख्स की वजह से, खास तौर से william shakespeare. ओके, जिनके नाटक मिडसमर नाइट्स ड्रीम आपके सिलेबस में भी है, इसके पहले भी आपने, अ, नवी कक्षा में या दसवीं कक्षा में जरूर पढ़ा होगा, कोई ना कोई शेक्सपियर का तो पढ़ा ही होगा। Okay, he is considered one of the greatest dramatist to have lived in this world. Now, these secular morality, secular morality matlab it's not specific to one religion. Okay, have direct links with Elizabethan plays. The Renaissance, the Renaissance period is the period of learning between the 15th, late 15th and the 17th century. It imposed a learned tradition, जहां पर लोगों को एक तरह से काफी समझ थी। क्लासिकल इन डेप्थ, क्योंकि क्लासिकल मतलब, अ, रोमन ग्रीक माइथोलॉजी के भी काफी सारे कैरेक्टर्स उन प्लेस में होते थे और एजुकेशन का थीम होता था, general moral problems, you know, जैसे कि, अ, क्या-क्या करना ठीक रहेगा सिविल सोसाइटी में, उसके ऊपर कमेंट्री होती थी। You know, एक लड़का लड़की प्यार करते हैं, शादी से पहले भाग जाते हैं, उस तरह की प्रॉब्लम्स को भी दर्शाया जाता था, जैसे मर्चेंट ऑफ वेनिस में था, आप में से कई लोगों ने पढ़ा होगा क्लास 10 में। सेक्युलर पॉलिटिक्स, यू नो, कि राजनीति के ऊपर भी कमेंट्री होती थी, लेकिन इन प्लेस का डायरेक्ट धर्म से कनेक्ट नहीं होता था। शेक्सपियर का आप कोई भी प्ले देखें, उसमें आपको राजनीति पर एक तरह से कमेंट्री मिलेगी, जैसे, अ, टेम्पेस्ट हुआ, मैकबेथ हुआ, हैमलेट हुआ, राइट।
कई सारे रोमांटिक कॉमेडीज हैं जैसे Merchant of Venice, Much Ado About Nothing etcetera. King Lear एक अगेन एक ट्रेजेडी है। तो उस तरह के राजपाट के ऊपर काफी सारे कमेंट्री होगी, डायरेक्टली रिलीजन से कनेक्टेड नहीं थे उनके नाटक। They were examples of both comedy and tragedy. Okay, सोए तो नहीं ना कोई, जगे हुए हो ना, सुन लो। It may not be the most captivating, ये कहानी नहीं है, लेकिन एक तरह से सुनो कि कहानी की तरह ही सुन रहे हो करके सुन लो तो नींद नहीं आएगी। ओके, नहीं तो कॉफी पी लो, पॉज करो, दो मिनट चल के आओ, वापस आओ। ओके, ये सब ये चैप्टर तो करना ही है ना। Thomas Kyd, Christopher Marlowe and William Shakespeare, ये तीन मेन नाटककार थे जिसमें से शेक्सपियर सबसे अव्वल नंबर के थे। ओके, इन तीनों को अंडरलाइन कर लीजिए। It was Kyd who discovered how easily blank verse. So जिस तरह के डायलॉग होते थे, ये पोएट्री नहीं होती थी। शेक्सपियर के अगर आप डायलॉग्स पढ़ें तो हालाँकि वो ओल्ड टाइप ऑफ इंग्लिश है, लेकिन वो पोएट्री नहीं है। ये जिस तरह से हम बात करते हैं उसी तरह की इंग्लिश है जिस तरह की इंग्लिश उन दिनों बात में का इस्तेमाल उन दिनों होता था। Okay, tragedy developed in the hands of Kyd and Marlowe. Comedy also had proceeded beyond rustic humour. सिर्फ क्रूड ह्यूमर नहीं होता था, हालाँकि शेक्सपियर के प्लेस में भी क्रूड ह्यूमर का इस्तेमाल किया गया है कुछ कैरेक्टर्स के द्वारा। But by the nineties of the sixteen century, यानी कि 1590 के around, theatre in England was fully established और शेक्सपियर ग्लोब थिएटर में अपने प्लेस को स्टेज करते थे। ओके, शेक्सपियर का निधन कब हुआ था? 1620, 1616 में। Okay, Uh, and uh, Tempest is one of his last plays. The theatre in England was fully established. The public theatre of the 16th century differed in many ways, important ways from the modern theatre. It was open to sky. You know, कि covered नहीं था, open to sky था, arti- without artificial lighting. The stage was a raised platform with the recess at the back, जहां से actors आ जा सकते थे, supported by pillars. There was no curtain and the main platform could be surrounded on three sides और ऊपर से भी देख सकते थे, इस तरह के शेक्सपियर के टाइम पे रहते थे। ओके, उन दिनों। And uh, around the theatre there were galleries, जैसा जैसा मैंने कहा। And in the 17th century the enclosed theatre gained importance and there was increasing attention to scenic device as theatre became private. So private theatres होने लगे कि कुछ लोगों के लिए, सेलेक्ट ऑडियंस के लिए प्लेस को स्टेज किया गया। इनफैक्ट शेक्सपियर के कई सारे प्लेस तब के राजा महारानी वगैरह के लिए भी स्टेज किए जाते थे, इसीलिए उनके इसमें काफी राजनीति का काफी इन्फ्लुएंस रहा है। Shakespearean era came into existence in the 16th century. Mainly he wrote most of his plays between 1590 and 1611. Okay.
He wrote on contemporary, contemporary मतलब उन दिनों क्या होता था उसी को लेकर वे अपनी कहानियां लिखते थे। इनफैक्ट उनके कई सारे प्लेस उन दिनों इंग्लैंड में, यूरोप में क्या हुआ उसके बारे में लिखा गया था। ओके, मैनिपुलेटिंग, मैनिपुलेटिंग का मतलब नेगेटिव वे में नहीं है, लेकिन उन्होंने एलिजाबेथन स्टेज का सही तरह से, काफी अच्छी तरह से इस्तेमाल किया। But the genius of Shakespeare should not allow the rest of the drama of his age to be obscured. मतलब कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ शेक्सपियर ही इकलौते ड्रामेटिस्ट थे। हाँ, सबसे बड़ा नाम थे अमिताभ बच्चन थे, लेकिन अमिताभ बच्चन के साथ साथ धर्मेंद्र, विनोद खन्ना वगैरह भी थे। सिमिलरली शाहरुख खान के साथ सलमान खान, आमिर खान भी थे, right? So what he is trying to say is that let's not focus only on Shakespeare. There are other people like Ben Jonson, who was again a major dramatist, and उनके लिए वर्ड्स क्या इस्तेमाल किए हैं, किए हैं classicist, moralist and a reformer of drama. कई, कई सारे नई चीजों का उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, रिफॉर्मर ऑफ ड्रामा, और वेरी क्लासिकल वे में इंग्लिश में वे अपने, अ, ड्रामा को लिखते थे, कॉमेडीज लिखते थे। एंड, uh, जो रेस्टोरेशन ड्रामा, ड्रामाटिस्ट, जो बाद में जो रेस्टोरेशन फेज आया, उन्होंने बेन जॉनसन से काफी, अ, इन्फ्लुएंस लिया। ओके, उसके बाद क्या हुआ, और ये काफी इंपॉर्टेंट बात है, 1642 में Puritans took over England. Okay, the Puritic, Puritic, Puritan, Puritanical rule, uh, की बात करते हैं। ओके, uh, 1642 में, उसके बारे में ज्यादा वो इतिहास की बात हो जाती है। ओके, और इसके वजह से English Drama बंद हो गया तकरीबन दो दशक, uh, तक, टू डिकेड्स, 1642 टू अबाउट 1660। ओके, uh, उसके बाद रेस्टोरेशन हुआ। रेस्टोरेशन मतलब फिर से रिस्टोर किया गया, और उसके बाद नए तरह के ड्रामा आए, तो शेक्सपियरियन एरा एक तरह से खत्म हो गया। Okay, uh, in the early part of the seventeenth century. Charles two जब इंग्लैंड के महाराजा बने, उसके बाद 1660 के बाद थिएटर्स को रीओपन किया गया। ओके, और रेस्टोरेशन कॉमेडी फिर से उभर कर आने लगी। ओके, लेकिन इसमें भी थोड़ा सा लोचा था। पहले आए, अ, दी कॉमेडी जो कि एक तरह से सेंटिमेंटल कॉमेडी थी, रोना धोना काइंड ऑफ कॉमेडी, और ये कॉमेडी ऑफ मैनर्स बन गई। ओके, जो सटायरिकल कॉमेडी की मैंने बात की पहले। अ, George Etherege was his major exponent, जो कि कॉमेडी ऑफ मैनर्स लिखते थे। दोनों चीज को नोट कर लो, अंडरलाइन कर लो या अपने नोटबुक में लिख लो। Comedy of manners, George Etherege. Then उसके बाद उभर कर आए ऑलिवर गोल्डस्मिथ और रिचर्ड शेरिडन। ओके, और शेरिडन ने एक तरह से डायलॉग्स पर ज्यादा फोकस करना शुरू किया, कॉमेडीज लिखना ज्यादा शुरू किया। और एक तरह से उनका जो स्टाइल था वो बेन जॉनसन के स्टाइल में था। शेरिडन का स्टाइल और बेन जॉनसन का स्टाइल एक तरह से सिमिलर था। हालाँकि Ben Jonson was more superior in his writing style to Sheridan. तो शेरिडन की राइटिंग में वो दम नहीं था जो कि बेन जॉनसन की कॉमेडीज में पहले देखा गया था। और शेरिडन का माना, मानना यह था कि he was more close to Oscar Wilde, जो कि काफी प्रसिद्ध लेखक हैं, that he was more close to more close मतलब उनके राइटिंग की शैली जो थी ऑस्कर वाइल्ड जैसी थी, हालाँकि Ben Jonson was considered superior. उसके बाद आता है मॉडर्न थिएटर, तीसरा पार्ट। ओके, अभी तक का समझ में आ गया कि पहला तो हुआ the, uh, initial phase, right, uh, the Roman influence, and then the, um, uh, Renaissance age, the Elizabethan and the Restoration drama, और उसके बाद आता है मॉडर्न ड्रामा। मॉडर्न ड्रामा में, and it is what we are seeing today in its various forms, right? Uh, artificial light का इस्तेमाल किया गया, right? Uh, there was Paris में काफी सारे ड्रामा किए गए, म्यूजिकल ड्रामा, uh, शुरू हुए, जो कि आजकल भी ओपेरा वगैरह जो देखते हैं, जो कि पेरिस का काफी फेमस है, right? Uh, it, the theater was home mainly to irregular spectacle, melodrama and farce. Farce मतलब धोखाधड़ी वगैरह, राइट? Uh, और इसमें कोवेंट गार्डन और ड्रूरी लेन ऐसे दो थिएटर्स, जो थिएटर हाउसेस काफी प्रसिद्ध, uh, बने, ओके, जहाँ पर लोग जाते थे ड्रामा को देखने के लिए, राइट? और ये तब के सोसाइटी में क्या हो रहा था उसको, उसके बारे में बात करता था। यहाँ पर एक प्रमुख नाम जो उभर कर आया वो था इब्सन। नोट कर लीजिए, अंडरलाइन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। He is from Norway, not from England, he is from Norway, okay. And उन्होंने ये सारे किताबें लिखी, ये सारे प्लेस लिखे, और इसमें the Doll's House is a very, uh, prominent, uh, uh, play, okay. और इसके बाद आपके खुद के इसमें आप देखेंगे, uh, जो एनिमी ऑफ द पीपल है is also by Henrik Johan Ibsen, जो कि आप अपने सिलेबस में 11th क्लास में पढ़ेंगे, okay. An enemy of the people and the Doll's House तो बहुत ही ज्यादा फेमस है, ओके। अम, जब आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद आए my favourite George Bernard Shaw, who is brilliant, absolutely brilliant. George Bernard Shaw की कहानियाँ, एसेज और, uh, plays are mind boggling. Okay, I consider him one of the greatest dramatists. Okay, उन्होंने भी इब्सन से सीख ली, ओके, एंड ही वाज, जैसे लिखा, he was the most brilliant playwright of his times. और उन्होंने एक तरह से English Drama को एलिवेट किया, the responsibility of elevation of English drama, यानी कि उसका उत्थान किया, उसको और ऊंचाइयों पर लेके गए। अ, और उसके ऑस्कर वाइल्ड और George Bernard Shaw in the nineteenth and the twentieth century. Okay, और इसके बाद कई सारे नामों का उल्लेख किया गया है। Granville Barker, John Galsworthy, John Galsworthy has written stuff like Escape and Eldest Son, right? Saint John Ervine, okay, ये सब आयरिश आयरलैंड से थे, राइट? और इन, इनके ड्रामा एबी थिएटर डबलिन में स्टेज किए जाते थे। अंडरलाइन कर लीजिए, नोटबुक में लिख लीजिए, राइट? uh, इसके साथ साथ एक दूसरे एक बड़े uh, लेखक आए called W B Yeats, okay, ये भी मैंने अपने कॉलेज uh, के जमाने में पढ़ा है इनके this thing. Lady Gregory is one of his most famous one and Lake Isle of Innisfree, ये दूसरी एक उनका एक वर्क है which is also very famous, okay, तो इसको भी अंडरलाइन कर लीजिए, okay. And they were all from Ireland, और उसमें एक तरह से आ, काफी ह्यूमर का इस्तेमाल किया जाता था और उनकी जो भाषा थी वो इंग्लैंड की भाषा से भी थोड़ी सी अलग थी in the terms of the kind of vocabulary and the kind of words that they would use. इसके बाद एक बहुत बड़े लेखक आए टी एस एलियट, ओके, और उन्होंने ग्रीक ट्रेजेडी को इंट्रोड्यूस किया क्योंकि ग्रीक ट्रेजेडी में से काफी सारे एलिमेंट्स का इस्तेमाल इंग्लिश लिटरेचर और English Drama में वे लेकर आए, okay. John Osborne, he is another famous dramatist of his time. और नीचे Anton Chekhov from Russia, Brecht, Eugene O'Neill, Arthur Miller, Tennessee Williams, very famous, Samuel Beckett, Waiting for Godot हमारे लिटरेचर के थर्ड ईयर में हुआ करता था, which is like, you know, you are just waiting for someone who does not come. Okay, it's a very interesting kind of a book. So these are some of the big names. तो हम आपको इन सब के नाम याद रखने पड़ेंगे, एक जगह पे लिख लीजिए, आपको याद रहेंगे। इसमें T S Eliot, Samuel Beckett, W B Yeats, George Bernard Shaw, Ibsen वगैरह ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Indian theatre has, Indian theatre सबसे बड़ा ड्रामा तो रामायण और महाभारत है। कभी रामलीला देखी है? जब मैं छोटा था, मैं हर रात को दशहरा के टाइम पे दस दिन रामलीला चलती थी हमारे एरिया में, तो हर रात को रात को रात को साढ़े बारह एक बजे तक बैठ के रामलीला देख के आते थे। ओके, तो रामलीला हुआ, महाभारत हुआ, देन भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र लिखा है which is this thing on dramatology, right. इसको भी आप, इन वर्ड्स को भी आप याद रखिए। ओके, नेक्स्ट पेज पे जो कि इन्वर्टेड है, तो उसमें आपको ये पीरियड्स के साथ ये दिखेंगे तो आपको आसानी होगी याद रखने में। So the next page, page number 134 is important, please go through in your book and you can understand what it is कि कौन से पीरियड में क्या हुआ, मिडिवल पीरियड में क्या हुआ, मिडिवल पीरियड में कब से कब तक था, कौन राजा था, उसके बाद रेनेसां पीरियड, फिर रेस्टोरेशन पीरियड, फिर विक्टोरियन पीरियड और फिर मॉडर्न पीरियड। तो रेस्टोरेशन, विक्टोरियन वगैरह, ये कौन उस समय पर रूलिंग था, इसको भी आपको याद रखना पड़ेगा। बाय चांस एक मार्क का क्वेश्चन आ गया, आप भरोसा नहीं कर सकते। तो यहाँ पर जितने भी लोगों के क्लासिक्स का नाम है उसको भी आप याद रख लीजिए, because that can also come, it can come as match the following kind of questions also you can be asked. अभी नेक्स्ट चलते हैं वन एक्ट प्ले के बाद। वन एक्ट प्ले क्या होता है? One act play essentially is not a short, ऐसा नहीं है कि ये शॉर्टेंड प्ले है, लेकिन सिर्फ एक ही एक्ट होता है, उस एक्ट के अंदर काफी सारे सीन्स हो सकते हैं, right? So it's a complete story और इसको स्टेज पर परफॉर्म किया जाता है जैसे नॉर्मल, बिकॉज अगर आपने शेक्सपियर का ड्रामा पढ़ा हो उसमें act 1, act 2, act 3, act 4, act 5 रहेगा। ये सिर्फ वन एक्ट प्ले है, ओके, लेकिन इसके अंदर सीन्स हो सकते हैं, इसके अंदर 3 सीन्स हो सकते हैं, 5 सीन्स हो सकते हैं, राइट? और it is confined to action in a single place, एक ही जगह पे पूरा एक्शन होता है। तो शायद एक घर होगा, उस घर में लोग आते हैं जाते हैं, कोई और आता है, फिर इनसे मुलाकात होती है, तो उस तरह के कई सारे कैरेक्टर्स, कई सारे कलाकार हो सकते हैं, लेकिन एक्शन एक ही जगह पर होता है, ओके। और इसमें इतने ज्यादा कैरेक्टर्स भी ऑब्वियसली नहीं होते हैं, and it's simple design, property वगैरह ज्यादा लैविश नहीं होता है, राइट? तो इसमें होता क्या है, प्लॉट मेन बात, ऑब्वियसली कहानी तो होनी चाहिए। तो it is about a single interesting episode, okay, और उसको एक तरह से वूव किया गया है पूरे उस कहानी के अंदर, ओके। एरिस्टोटल जो कि ग्रीक फिलोसोफर थे, उन्होंने कहा conflict is the soul of drama. ये कोट को याद रख लीजिए, अपने नोटबुक में अलग से फिर से लिख लीजिए। कॉन्फ्लिक्ट यानी कि एक तरह से दो लोगों के बीच में वाद विवाद हो, तर्क वितर्क हो, उसी से ड्रामा बनता है, राइट? मेरे में और दूसरे बंदे में अगर तर्क वितर्क होगा तो एक तरह से it will look very dramatic, right, जैसे बोलते हैं, okay. We usually have conflict in a play. Modern plays of the theater of the absurd are an exception to it. Absurd मतलब जो कि रिडिकुलस है, नॉनसेंसिकल है, तो उसमें कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता है कि दो लोग आके बकवास कर रहे हैं तो उसमें कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, लेकिन नॉर्मली ड्रामा में कॉन्फ्लिक्ट होना चाहिए। जैसे इवन मूवीज में, movies are essentially drama, right? तो उसमें क्या होता है कि हीरो और विलन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होगा, राइट? उसी से आपको रुचि आती है उस मूवी को जाके थिएटर में देखने के लिए, right? Theme, theme is the basic story around which the plot revolves, right? और इसमें लेख, जो लेख लिखता है, जिसने कहानी लिखी है, डायरेक्शन जिसने की है, डायलॉग जिसने लिखे हैं, वो सभी को एक तरह से अमलगमेट, उस सभी को मिलाया जाता है, राइट?
और इसी से अगर हम थीम, फॉर इंस्टेंस, हम थीम, हम भारत की गरीबी के ऊपर एक नाटक करना चाहते हैं, so that is the theme. उसके ऊपर जो कहानी बन, बनती है उसको प्लॉट कहेंगे, राइट। सेटिंग उसको कहेंगे कि ये, ये गरीबी का नाटक हमने कहां पर सेट किया गया, किया है, महाराष्ट्र के शायद सतारा में किया है, राइट, या शोलापुर में किया है, राइट, या नागपुर के पास किसी गांव में किया है। तो एक तरह से वो सेटिंग हो जाती है, राइट। और किस समय पर किया गया है, कि क्या हम प्री इंडिपेंडेंस इंडिया की बात कर रहे हैं या हम कल जो पिछले साल हुआ कोविड के टाइम पे उस समय की बात कर रहे हैं, राइट। तो उस तरह से वो सेटिंग हो जाती है। लैंग्वेज कौन सी भाषा में है, हिंदी में है, मराठी में है, इंग्लिश में है, राइट। तो वो लैंग्वेज की बात हो जाती है। चार्ली चैपलिन की जितने भी फिल्में थी वो तो साइलेंट मूवीज थी, लेकिन साइलेंट मूवीज होने के बावजूद they used to be able to convey a message through actions, right. अगर चार्ली चैपलिन की कोई फिल्में नहीं देखी हैं तो please go and see because they are extremely entertaining. हमारा बचपन तो चार्ली चैपलिन की मूवीज देख के ही बीता है, पर पहले दूरदर्शन पे आती थी, right. So that is the thing. And, uh, one act play में डायलॉग्स भी कम होते हैं, लेकिन वो डायलॉग्स ऐसे लिखे जाते हैं जिससे कि उसका इंपैक्ट सबसे ज्यादा हो। सो that is something. तो यहां पर शेक्सपियर के हैमलेट का टू बी और not to be, right, उसका जिक्र किया गया, जिसके कि कई सारे इंटरप्रिटेशंस बन जाते हैं, राइट। और इसमें पोएटिक डिवाइसेस का भी इस्तेमाल किया जाता है, imagery, visual imagery, acoustic imagery, symbolism की हमने ऐसा कुछ दिखाया लेकिन उसका एक तरह का अलग अलग तरह का सिंबल है। पर्सोनिफिकेशन, जहां पर इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स को, जो कि, अ, एक क्लाउड है which is an inanimate object, you know, उसको एक तरह से ह्यूमन वैल्यूज की तरह हम, अ, दर्शाते हैं। और ह्यूमर हो गया, व्यंग हो गया, राइट। तो इससे एक तरह से you make it interesting for the audience to watch. Then हुए कैरेक्टर्स, वो तो आपको मालूम है, जितने ज्यादा कैरेक्टर्स होंगे, ए राउंड कैरेक्टर, ये भी आप नोट कर लीजिए, a round character is someone who is like you know well rounded personality बोलते हैं, राइट। मोटे बंदे को नहीं बोलते हैं well rounded personality. Well rounded personality someone जिसका कि you know कि एक तरह से ही is, uh, someone who is, uh, क्या बोल, क्या बोलूं मैं, uh, डायनामिक एंड, uh, एक तरह की उसकी पर्सनालिटी ऐसी है जो कि उभर कर आती है, you know, उसको समझ है, दुनियादारी की समझ है। लेकिन जो फ्लैट कैरेक्टर होता है, जिसको कि हम, अ, अ, जब हम फिल्म क्रिटिक्स वगैरह करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं, फिल्म की रिव्यूज लिखते हैं, मैं काफी लिखता था, आजकल नहीं लिखता, आजकल ज्यादा मूवीज ओटीटी पे देखता हूँ, तो उसमें भी right is a very flat cardboard character. Cardboard क्या होता है? बिल्कुल फ्लैट होता है, तो फ्लैट कार्डबोर्ड कैरेक्टर बोलते हैं, जो कि पूरी कहानी में एक जैसा ही रहता है, उसके बारे में हमको कुछ खास मालूम नहीं रहता है। वेल राउंडेड पर्सनालिटी ऐसा होता है, कोई एक कैरेक्टर है तो उसके पीछे क्या हुआ, उसकी जिंदगी में बचपन में ऐसा क्यों, ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से वो आज इस तरह से बर्ताव कर रहा है। तो it's like a well rounded personality, समझ में आया? And, uh, then there are also caricatures. Caricature मतलब एक तरह से मजाक बन जाना। ओके, uh, फॉर इंस्टेंस जैसे गोलमाल सीरीज आई थी मूवी अजय देवगन वाली, उसमें जो तुषार कपूर का कैरेक्टर था, आ ऊ आ ऊ आ ऊ करता है ना, that is what is called a typical caricature, because आपको उस कैरेक्टर के बारे में और कुछ नहीं मालूम है except for the fact that he is not able to speak properly, right? तो that becomes a caricature. हम आजकल कार्टून बोलते हैं, but this the correct word is caricature, right? The story revolves around the main character और characters who face a dilemma और कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट या डायलेमा, किसी तरह की मुश्किल में पड़ गए और उस मुश्किल से उभर कर कैसे आते हैं, that becomes the basic plot and the story of the play. What are the features of one act play? Has one or more scenes, जैसे मैंने बताया, is concise in manner, मतलब कि ज्यादा लंबा नहीं है, छोटा रहता है, has a single dominant theme और उससे एक ही बात को पर फोकस करते हैं। It treats problems of everyday life, कि रोजमर्रा की जिंदगी में क्या हो रहा है उसकी कठिनाइयों पर फोकस करते हैं। It has a beginning, it has a middle and an end, वो तो प्ले में वैसे भी रहता है, राइट? एक्सपोजिशन, जो इंट्रोडक्शन को एक्सपोजिशन कहते हैं, ब्रीफ रहता है, फिर कॉन्फ्लिक्ट होता है, राइट? उसके बाद क्लाइमैक्स होता है और उसके बाद एक तरह से conclusion, the denouement which is the conclusion, right? Uh, it gives introduction of stage direction, creates a mood, uh, has unity of time, place and action. मतलब आपको पता रहेगा कि ये प्ले आजादी के पहले के इंडिया में बेस किया गया है या ये 2010 के कोविड टाइम पे बेस किया है, जैसे मैंने उदाहरण दिया, तो आपको पता चलेगा कि कहां पर इसको एस्टैब्लिश किया गया है। सिंपल प्लॉट रहता है, ज्यादा कैरेक्टर्स नहीं रहते हैं और एक तरह से ऑडियंस के साथ एक डायरेक्ट कनेक्ट बन पाता है। लास्ट पॉइंट, ये तो जनरल बुक के बारे में है, तो क्रिएटिविटी के बारे में भी आपको जानकारी मिल पाएगी। So I hope I manage to explain it to you. अगर कोई अभी अभी भी जगा हुआ है, सोया नहीं हुआ है, तो गुड नाइट। uh, मैंने <laughs> चैप्टर समझा दिया है। It's not a very easy chapter to make you understand and enjoy, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ड्रामा के बारे में, पूरे थिएटर वर्ल्ड के बारे में थोड़ी सी, पहले पहले जीरो पता था तो एटलीस्ट अभी दो, तो दो पॉइंट्स तो ज्यादा मालूम हो गए होंगे। अगर समझ में नहीं आया तो 1.5x स्पीड पे जल्दी से सुन लो एक बार फिर से, बिकॉज किताब में पढ़ना इतना आसान नहीं होगा। अगर आपको कोई समझा दे तो ऑलवेज इजी होगा। तो मैं तो यही सलाह दूंगा कि 1.5x स्पीड में जल्दी जल्दी सुन लो, ताकि इसमें से कोई भी प्रश्न आए और जो नोट करने को बोला वो नोट जरूर कर लेना। That is going to be very important. Short notes for a chapter like this will be extremely useful. Thank you very much for watching. Tata, bye bye. Like करो, Share करो, Subscribe करो। Bye bye.